गुजरात के जिस ऑटो वाले के घर Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने जाकर खाना खाया था, वह तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कट्टर समर्थक निकला। जब विक्रम दमतानी नाम के ऑटो वाले के घर Kejriwal ने खाना खाया, तब से इस बात को आम आदमी पार्टी ने बड़े जोर शोर से उछाला था कि Kejriwal को गुजरात के ऑटो यूनियन का समर्थन मिल रहा है। लेकिन आम आदमी पार्टी के नेताओं का दावा सिर्फ 10 दिनों में ही फुस हो गया और वह लड़का दो दिन पहले नरेंद्र मोदी की रैली में भाजपा का भगवा टोपी और पटका पहने हुए मोदी मोदी करते पकड़ा गया। जैसे ही यह लड़का मीडिया के कैमरे में कैद हुआ और इस बारे में सोशल मीडिया पर डाला गया कि Kejriwal के साथ तो धोखा हुआ है, तभी से भाजपा और आम आदमी पार्टी आमने सामने है। क्या है पूरा मामला? क्या Kejriwal का ऑटो वाले विक्रम के घर खाने खाने का जो पूरा प्रोग्राम था वह तय किया गया था? सोशल मीडिया पर लोग इस वीडियो को शेयर करके कैसे Kejriwal का मजाक उड़ा रहे हैं और उन्हें गिरगिट बता रहे हैं, सब आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Janta Junction देख रहे हैं। आज से लगभग दो सप्ताह पहले जब Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal अपने पार्टी का प्रचार प्रसार करने अहमदाबाद के दौरे पर गए थे, तब यहाँ एक ऑटो रिक्शा वाले के घर उन्होंने रात में खाना खाया था। जिस ऑटो वाले के घर वह खाना खा रहे थे उसका वीडियो आम आदमी पार्टी द्वारा और सभी मीडिया हाउस द्वारा खूब चलाया गया था। आप अपने अब स्क्रीन पर इस तस्वीर को देखिए, जिसमें खाकी रंग का कपड़ा पहना हुआ यह लड़का वही विक्रम दंतानी है जिसके साथ Kejriwal खाना खाते हुए दिख रहे हैं। इस वीडियो को आम आदमी पार्टी ने शेयर करते हुए लिखा था कि Kejriwal को गुजरात के गरीब गुरबों का समर्थन मिलना शुरू हो गया है। अब यहाँ से मोदी मैजिक गायब हो चुका है, कांग्रेस तो यहाँ से पहले ही खत्म हो चुकी है, तो यहाँ के लोग अब नए सरकार की स्वागत करने में जुट गए हैं। यह लड़का अगले पाँच छः दिन खूब सोशल मीडिया पर छाया रहा, खूब इसके बारे में मीडिया में दिखाया जाता रहा। लेकिन कल 30 सितंबर को एक फोटो सामने आया जो आप अपने स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं। इसमें विक्रम कुछ लोगों के साथ एक बस में खड़ा दिख रहा है। इस फोटो में विक्रम के गले पर बीजेपी के नाम और प्रतीक चिन्ह वाला भगवा गमछा आपको दिख रहा होगा। 30 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गांधीनगर से मुंबई तक जाने वाली मेट्रो का उद्घाटन करने गुजरात गए थे। इसी मौके पर उन्होंने एक जनसभा को भी संबोधित किया और यहाँ भी यह ऑटो वाला विक्रम मोदी जी की रैली में पहुंच चुका था। रैली में विक्रम ने भगवा टोपी भी पहना हुआ था। विक्रम की नई तस्वीर सामने आने के बाद दो तरह के सवाल उठने शुरू हो गए। पहला, अरविंद Kejriwal को अपने घर खाने पर बुलाने के लिए आम आदमी पार्टी की तरफ से क्या विक्रम पर कोई दबाव बनाया गया था? और दूसरा, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली में बीजेपी के लोग विक्रम को जबरन अपने साथ ले गए थे? जब इस बात पर विक्रम से पूछा गया कि आपके घर Kejriwal जब खाना खाने आए थे, सब लोग आपको आम आदमी पार्टी का समर्थक मान रहे थे, तो उसने साफ-साफ मना कर दिया और कहा कि Kejriwal को मैंने अपने घर अपनी मर्जी से नहीं बुलाया था, ऐसा करने के लिए उनसे ऑटो रिक्शा यूनियन के हेड ने कहा था। लेकिन जब Kejriwal ने एक बार कहने के बाद ही उनका प्रस्ताव स्वीकार कर लिया तो मजबूरन उन्हें अपने घर पर उन्हें खिलाना पड़ा। मैं उस घटना के बाद आम आदमी पार्टी के किसी नेता से संपर्क में नहीं हूं। फिर जब उससे पूछा गया कि क्या आपको नरेंद्र मोदी की रैली में भी जबरन बुलाया गया है, तो उसने कहा कि मैं बचपन से ही प्रधानमंत्री मोदी का बहुत बड़ा प्रशंसक रहा हूं और जब भी हमें कोई काम पड़ता है तो भाजपा वाले ही हमारी सहायता करने के लिए घर से निकलते हैं। यह आम आदमी पार्टी तो दो दिन पहले ही गुजरात में आई है, मजबूरन केजरीवाल को अपने घर उन्हें हमें खिलाना पड़ा। नहीं जानता था कि उनको खिलाना इतना बड़ा न्यूज हो जाएगा और लोग मेरे पीछे पड़ जाएंगे, लेकिन मैं तो शुरू से ही भाजपा का समर्थक हूँ। मेरे घर परिवार वालों ने हमेशा ही भाजपा को वोट दिया है। मैं अपने मन से मोदी जी को सुनने आया हूँ, क्योंकि मैं मोदी जी का सबसे बड़ा प्रशंसक हूँ। किसी के दबाव में मैं भला क्यों आऊँगा। आगे उसने कहा कि मैं तो बचपन से ही मोदी साहब का आशिक रहा हूँ। हमारी पूरी कॉलोनी बीजेपी को ही वोट देते हुए आ रही है। जैसे ही यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, वैसे ही भाजपा के सभी बड़े बड़े नेता केजरीवाल पर निशाना साधने लगे। उन्हें सबसे बड़ा ढोंगी, मक्कार, झूठा बताने लगे। कोई उन्हें गिरगिट तो कोई भारतीय राजनीति के इतिहास का सबसे बड़ा भ्रष्ट व्यक्ति बता रहा है। जिस तरह से इस विक्रम ने आम आदमी पार्टी का छीछा लेदर करवाया है, वह आम आदमी पार्टी के नेताओं को बिल्कुल रास नहीं आ रहा है। सोशल मीडिया पर इनके नेता इस बारे में एक शब्द भी नहीं लिख रहे हैं। ऐसे में लगता है कि केजरीवाल के गुजरात प्रभारी ने ऑटो यूनियन के हेड पर दबाव बनाया था कि तुम्हें अपने किसी ऑटो वाले के घर आज किसी भी हाल में केजरीवाल को खाना खिलवाना होगा, जिससे एक संदेश जा सके कि यहाँ के गरीब गुरबा केजरीवाल के साथ आने लगे हैं। लेकिन जिसके घर केजरीवाल ने खाना खाया वह तो नरेंद्र मोदी का भक्त निकला। वह खुद बोल रहा है कि जहां भी बीजेपी का कोई काम या कार्यक्रम होता है तो वहां मैं दौड़ कर चला जाता हूं। आज मोदी सर की सभा थी तो मैं दौड़ कर चला गया, यह विक्रम खुद कह रहा था। आगे विक्रम ने कहा कि केजरीवाल को मैं अपने मन से घर पर नहीं बुलाना चाहता था, लेकिन मैं यहाँ मोदी जी के रैली में अपने इच्छा से आया हूँ, मुझ पर किसी ने दबाव नहीं बनाया है। भगवा टोपी पहने विक्रम का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद हर जगह केजरीवाल की फजीहत हो रही है। ऑटो वाले विक्रम के बयान पर आपका क्या राय है? क्या आपको भी लगता है कि केजरीवाल ने उस दिन जो ऑटो वाले के घर खाना खाया था वह सब कुछ प्री प्लान्ड था, सिर्फ केजरीवाल ने लाइमलाइट बटोरने के लिए इस तरह का स्वांग रचा था? इस बारे में आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे मेरे सहयोगी हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।